बात करेंगे sediment filter का वाटर प्योरीफिकेशन सिस्टम में क्या रोल है। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए HIMGUARD ro scale और नोटिफिकेशन बेल ज़रूर प्रेस करें। जो हमारा प्योरीफिकेशन सिस्टम काम करता है उसमें अलग अलग तरह के कैंडल्स लगी होती हैं और उनका अलग अलग काम होता है। जैसे कि हम एग्जांपल लेते हैं, सबसे पहले फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस इसे कहते हैं pre filter, और इसके अंदर होता है एक PP स्पन। इसको भी sediment filter ही कहते हैं क्योंकि ये फाइव माइक्रोन से या इससे ऊपर के जो पार्टिकल्स होते हैं जैसे मिट्टी, डस्ट, सैंड, सिल्ट, मड, ये सब चीज़ों को ये ट्रैप करता है। और इसको हम कहते हैं डेप्थ फिल्टर क्योंकि बड़े साइज़ की इम्प्योरिटी इसके सरफेस पे ट्रैप हो जाती है, जो इससे छोटी है वो इसके अंदर जाकर ट्रैप हो जाती है। जो वन माइक्रोन के पार्टिकल साइज़ होते हैं, सैंड, डस्ट, रस्ट, सिल्ट होती है, वो इन लाइन के थ्रू ट्रैप हो जाती है। ये नॉर्मली दस इंच का और नौ इंच का, इससे छोटा सात इंच का इन लाइन आता है, अलग अलग साइज़ के आते हैं। दोस्तों, sediment filter सेकंड नंबर पे हम लगाते हैं pre filter के बाद। कार्बन का काम आसान करता है क्योंकि दोस्तों अगर मिट्टी, डस्ट वगैरह यहाँ ट्रैप नहीं होगी तो कार्बन फिल्टर जल्दी ब्लॉक हो जाएगा और कार्बन फिल्टर अपना सही से काम नहीं कर पाएगा। तो जो sediment filter है इनलाइन, ये दूसरे जो फिल्टर होते हैं carbon filter, UF filter, alkaline, UV, इन सब की इन सब की परफॉर्मेंस और लाइफ sediment filter के ऊपर ही डिपेंड करती है। तकरीबन तकरीबन आठ से बारह महीने के अंदर अंदर चेंज कर देना चाहिए। स्पन फिल्टर है वो हमें तीन महीने के बाद चेंज करते रहना चाहिए। पानी का टेस्ट भी इम्प्रूव करता है। ये भी इसमें से मिट्टी वगैरह ये निकाल देता है, डस्ट पार्टिकल निकाल देता है, तो इसका पानी का टेस्ट भी बेहतर हो जाता है। तो इजी टू इंस्टॉल है और इजी टू इसकी मेंटेनेंस है। कुछ जो हम बाज़ार से यूज़ करता है उससे कहीं सस्ता पड़ता है और इन्वायरमेंटल फ्रेंडली भी है, क्यों रिसाइकल भी हो जाता है इसकी। जब पच्चीस सौ गैलन पानी निकल जाए तब इसको हमने चेंज करना है। इसके साथ हमें पूरा सिस्टम लगाना पड़ता है, सेडिमेंट के साथ carbon, UV, membrane, UF, alkaline और कॉपर भी लगा सकते हैं। कॉपर बाकी फिल्टर जो वर्किंग परफॉर्मेंस बढ़ाना चाहते हैं तो sediment filter अच्छी क्वालिटी का लगाएं और टाइम टू टाइम इसको चेंज करते रहें।